दूमक्खवलेबाहो दूमकशवलेबाहो अलेबाहो दूमकचवलेबाहो लचमी पान्स-पांच मक्खा, पीज दूमकजवलेबाह और आज हम सनवर्सा बलॉग के बेहटगों में आय हुए हैं और एक अछे किसान हैं जिनोंने लक्ष्मी का लगवग तो प्रफ आपना पुरा एडर बताईए घर सनवर्शा परखंड में डेहद पंचायद और बेहट गौं हुआ और मैंने तक्रीबन इस साल रचमी का ताड़ेतीन एकड में खेती किया था पहली बार मैं इस बीज को लिया था दुकांदार से जा करके अधिन पहले प्रफिडेंस नहीं था उमको की कैसा होगा नहीं होगा लेकिन बाद में जब उपजी सका देखे तो अच्छा लगा तब से पहले तो इसका बलरी बहुत पतला है दाना चमकीला है और मरक्सचर भी बहुत कम और मक्का के बनस पर मैं इससे पहले बार क्या करते अधिकाल्ब का भी लगाया हूँ एक अभी अठासी या फिर आपको बारा पच्पन लगाया था निजू बिडू का उससे बहतरीन मक्का हमको लच्मी 505 लग रहा है चलिए तो आपको यह मक्का क्या सुरवात में क्या खासियत अच्छा लगा था पहले तो जैसे आप सुसत को लेकर करके अपने खेत में आया और अपके कर मक्का लगाते हैं तो चलिए मैं बतादू अभी जो हम लोग लिए इसका सेलिंग पर्सेंटेश पांच के जी बुटा जे हम लोग लिए उसका बैराशी आया और मॉस्चर मेरे क्याल्सित मक्का पाजिए मुए अगिद्धि में था मैं निए कॉलें बहुत पतला बलडी और दाना ज़िए का साइज भी ग्रेंगा साइज भी बहुत ही लंबा है और चंड-कीला ठीक है और मेरा आपको कीशान को फाइए स्पीट काभीश दे रहे हैं वह सट जेर्मनेस्ट सब्सक्राइब एक पर सान्द अच्छा मेला चाहिए वाउचा मेला तो यह लक्षमी गॉल सोने का समन पैदावार मिला तो जो तक तो अच्छा लगा तो आप सब किसान दोटाइब यह इस वार जो यह याज तुफान आया जो कि यह बिहार में अच्छा इसका आशर देखने को फिर भी यह मक्का खड़ा हुआ है अनुका बात करें बहुत सारा मक्का भी गिर गया है लेकिन लक्ष्मी परश्व पाँज विप्रीश परस्तिती में भी यह खड़ा है इसलिए हम लोग का एक बिश्वास है तो अड़े रहे हैं तो चलिए आप स्वी किसान बंदों को बहुत धन्यवाद तो नेक्स टेर यह कितना लगाना चाह रहे हैं मक्का लगाईएगा बढ़ेगा इससे सारे तीन से पांच शे जाएगा जलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप स्व धूम्म चवलेबा हो धूम्म चवलेबा लच्मी पांच पांच मक्का बीज धूम्म चवलेबा